नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में और दोस्तों नारियल के दूद में छिपें हैं सेकडों फाइदे जी हाँ दोस्तों आज की इस वीडियो में नारियल के दूद के ऐसे फाइदे आपको बताये जा रहे हैं जो आप में से चायद बहुत से लोगों को पता नहीं होगा दोस्तों नारियल को श्रीफल ऐसे ही नहीं खा जाता क्योंकि यह सच में गुणों की खाने नारियल को आप चाये तो कच्चा खाएं या फिर इसको सुखा कर गोला कडी बना कर खाएं या फिर आप नारियल का पानी पीए ये सभी तरह से स्वास्त के लिए बहुत ही ज़ला फाइदे मंद होता है नारियल का तेल तो बालों के लिए प्रकरती का दिया हुआ वर्दान माना जाता है नारियल के इतने सारे उप्योग के बाद क्या आपको पता है कि नारियल से दूद भी निकाला जाता है जिया दोस्तो नारियल को ग्राइंडर में पीस कर इसका दूद निकाला जाता है और डक्षिन भारत में नारेल के दूद का इस्तमाल कई प्रकार के व्यंजन बनाने के लिए किया जाता है तो ये तो हुई नारेल के दूद की पेचान तो दोस्तों अब आपको बताते हैं कि इसके क्या-क्या लाजवाब फायदे होते हैं दोस्तो नारियल का दूद वजन को कम करने में मददगार माना जाता है क्योंकि इसमें fariber भरबूर मातरा में बाई जाता है जिसकी वज़े से नारियल का दूद पीने से आपका पेट कर लबे समित भरा भरा मحسुस होता है इसके लावा नारियल के दूद में जिंक काफी अच्छी मात्रा में होता है जिंक प्रोश्टेट ग्रंती को सेहतमन बनाये रखने का काम करता है रिसर्च ये अनुसर जिंक प्रोश्टेट केंसर सेल्स की एक्टिविटी को धीमा बनाने का काम करता है ग्लूकोस के अस हेनिये वजन से शरीर में मेगनीच की कमी हो जाती है दोस्तों तो ऐसे में नारियल के दूद में मेगनीच काफी अच्छी मातरा में पाए जाता है बादाम, साबुत अनाज और फलिया आधी भी मेगनीच के एक बड़े असोत्र माने जाते है इसके लवा दोस्तों जब भी मसल्स में दर्द और एठन का एसास हो तो थोड़ी से नारियल के दूद का सेवन करना चाहिए इसमें मेगनीच पाए जाता है जो मसल्स क्रैंप और दर्द से आपको रहत दिला सकते है इसके लवा नारियल के दूद में कोपर भी पाया जाता है जो शरीर के लिए अतियावशक तत्व माना जाता है दोस्तों विटामिन C और कोपल इसकीन और बलड वेसल्स को लचीला और मुलायम बनाते हैं दोस्तों नारियल के दूद के सेवन से शरीर की इम्यूनिटी बूश्ट होती है जिससे सर्दी जुखाम, सर्दी खासी जैसे वाइरल इंफेक्शन आदी से आपको मुक्ती मिल सकती है नारियल के दूद में केलशियम के साथ फासफोरस भी भरबूर मातरा में होता है इसे पीने से या फिर इसका इस्तमाल करने से भोजन में भोजन करने से हड्या मजबूर बनती है यह जरूरी है कि केलशियम के साथ फासफोरस की मातरा ली जाए क्योंकि इससे सरीर को फासफोर रेट की प्राप्ती होती है दोस्तो जो लोग हाई बीपी के मरीज है उन्हें पोटेशियम वारा आहाल लेना चाहिए नारियल के दूद में पोटेशियम भी होता है जो शरीर के बलड पेशर को कम करने का कारिय करता है इसके लावा दोस्तो जोडों की सूजन में नारियल का दूद पीना काफी फाइदेमन सा भी तो सकता है क्योंकि इसमें सेलेनियम पाये जाता है जो एक बहतरीन एंटी अक्सिडेंट होता है यह फ्री रेडिकल सेल्स को नश्ट करता है जिससे गठिया जैसी बिमारी में लाव मिलता है ऐसा माना जाता है कि जिन लोगों में सेलेनियम की कमी हो जाती है उन्हें गठिया की बिमारी होने का खत्रा जादा रहता है ऐसे में नारियल का दूद पीजिए और गठिया की बिमारी होने से बचाईए तो दोस्तो ये थे नारियल का दूद पीने के कुछ लाजवाब फाइदे उम्मिद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आयोगी दोस्तो वीडियो पसंद आयो तो इस वीडियो को जादा से जादा लाइक और जादा से जादा शेर जरूर करें ताकि हर व्यक्ति तक ये वीडियो पहुँच पाए